हेलो एवरीवन, तो आज आप लोग के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ brown cut crease eye makeup look और हुडेड आइज पे किस तरह से कट क्रीज किया जाता है वो भी मैंने बताया है और बहुत ही इजी वे में मैंने इस लुक को क्रिएट किया है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आईब्रो को क्लीन करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ कंसीलर और इसी को आई शैडो बेस के तौर पर भी मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। तो कंसीलर के लिए मैंने लिया है स्विस ब्यूटी का क्रीम कंसीलर और उसको then अच्छे से हल्का हल्का से ब्लेंड करना, बहुत ज़्यादा रब नहीं करना है। Then हम लेंगे ब्लैक कलर का आई शेडो। अगर आप ब्लैक अगर नहीं कर पाओगे तो आप यहाँ पे डार्क ब्राउन शेड भी ले सकते हो। सो, इसको एस शेप में ऊपर में क्रीज एरिया पे एस शेप में ड्रॉ करना है एंड आउटर कॉर्नर पे वी शेप में ड्रॉ करना है। इस तरह से पहले हम ड्रॉ कर देंगे और then black colour के ऊपर में हम डार्क ब्राउन कलर का शेड अप्लाई करें। सिर्फ अभी ऊपर में रख रहे उसके एजेस पे, ब्लेंडिंग हम बाद में करेंगे। और then हम लाइट ब्राउन कलर के शेड के साथ इसको हम ब्लेंड कर रहे हैं। सो ब्लैक कलर के जो एजेस हैं उसको भी अच्छे से हम ब्लेंड कर देंगे। सो बिल्कुल ब्लेंडेबल लगना चाहिए। तो इस तरह से हम ब्लेंड करते जा रहे हैं। थोड़ा थोड़ा कलर लेना है और उसको ब्लेंड भी करते जाना है। उसके बाद हम कट क्रीज बनाएंगे। तो लिड एरिया पे इस तरह से हम कंसीलर को रखेंगे और ऊपर की तरफ देखेंगे तो हमें हमारी गाइडलाइन मिल जाएगी। तो इसको बहुत ही अच्छे से हमको अप्लाई कर लेना है। तो इससे बहुत ही इजी तरीका है ये हुडेड आइज पे कट क्रीज बनाने का। तो उसके बाद हमने पाउडर से सेट कर दिया था। Then मैं ब्लैक कलर का आई शेडो ले रही हूँ और कट क्रीज के एजेस को हम अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। Then उसके बाद हम अप्लाई कर रहे हैं डार्क ब्राउन कलर का शेड। Then उसके बाद उससे थोड़ा लाइट ब्राउन शेड लिया है और इनर भी पे बहुत ही लाइट कलर का शेड लिया है ब्राउन शेड में। सो, उसके बाद मैंने ब्राउन कलर का ही ग्लिटर सिमरी शेड मैंने अप्लाई किया है। Then मैं ग्लिटर भी अप्लाई कर रही हूँ ब्राउन कलर का। तो हमको बहुत कम चाहिए था ग्लिटर, इसलिए मैंने फ्लफ़ी ब्रश यूज़ किया है। अगर आपको बहुत ज़्यादा चाहिए तो आप फ्लैट ब्रश ले सकते हैं। उसके बाद अपर लैश लाइन पे मैं इस तरह से काजल से अप्लाई कर रही हूँ लाइनर के तरह। Then उसको लॉक करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ लिक्विड लाइनर। और then outer corner पे मैं इस तरह से उसके एजेस को ब्लेंड कर दूँगी, बिल्कुल स्मूथ लगना चाहिए। उसके बाद मैं मस्कारा अप्लाई कर ले रही हूँ। Then मैं आईलैश अप्लाई कर लूँगी।
सो आईलैश लगाने के बाद आप देख सकते हो eye makeup में कितना चेंज आ गया है। उसके बाद मैंने ब्राउन कलर का मुझे लगाना था सॉरी वाटर लाइन पे, तो मेरे पास नहीं था तो मैंने कंसीलर पैलेट से अप्लाई किया है। उसके बाद मैंने ब्राउन कलर का आई शेडो लिया है और उसको मैं लोअर लैश लाइन के साथ इस तरह से अप्लाई करती जा रही हूँ और then इसको हल्का हल्का सा ब्लेंड करना है। और उसके एजेस को ब्लेंड करने के लिए मैंने यूज़ किया है बिल्कुल लाइट ब्राउन कलर का शेड। और इनर कॉर्नर को मैंने हाईलाइट कर लिया है, ब्राउ बोन को मैं हाईलाइट कर रही हूँ और लोअर लैश लोअर लैश पे मैं मस्कारा अप्लाई कर ले रही हूँ। तो ये है मेरा final look. I hope guys आपको मेरा ये लुक पसंद आया होगा और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।